सब्सक्राइब गुरु सावने सब्सक्राइब वक्षिए पुराइब एंजिला जीड़े के टिमारों तो आए नियादी तल रात पहुंचे इसे अपने बेते हैं जीड़े जो होवा मेटन स्वाश से लमेट समय तो नो कर चांटी रपचार कर देंगे से काफी लमेट समय तो पचार कर देंगें प्रिश्चंची के जना प्रटी अपने पूर्न ने गोशे का पके दिए बच्च्यानों करे राके पड़वना जन्यावी विद्यावी कार विच्पती समय बढ़ने अच पैंटे बच्चे बड़ा पेटा पाइक सालता परेंटी के जीवन गुटी चूटी सी होगी मटेयार होगी अच्छानों करेंटी और प्रेष नुवासते बेटाइक प्रेष नुवासते प्रेष रहाँ प्रेष नुवासते हैं कि व्याव स्वावावशने लिए बाइब लगववासते प्यावासते पर वो कौनिक के सब आए नहीं से बच्चा पार गुरु साम बहुत प्यार का मुड़ा ते उने पैंड वाख्या पही हमें, जो पैंड ने को बाई हो चो राप लेनी है ते उने गुरु गांसा विचे पह राप लेनी है ते पैंड दे तानी अड़ जिया नहीं है थे गुरु गुरु गरांसाव ते गठे गढ़का से बाई हो जो करना क्राएं समाहर बढ़ा पैंड ने के बढ़ा कश्लता का मुद्वा मैं आवं करा हो मैं तो बुरु ग्रांसार स्टइडी कर अनुने करांदे आज तो तक रियर एक साल पहला मुदता प्टेश्टियम्हों शेर वे चलिएंग्या हैं एंटरेनेट रही जना है। शेखनेट जहूर वेबसाट ताहिंग आजए। गुरुगरांच साथ बाले पढ़ना शुरू किता ते शेखते आख बाले पढ़ना शुरू किता। प्रीस्ता था यहां सी का शुरूर। अग्रु गुरु ग्रांसाब देख अगन लपूंगी ते आवदे ज्वाहिने मैं खुश्ट्यन बढ़ा हुगी पर गुरु ग्रांसाब पारसाम लोमें फंचन हुआ ना ओगा पारसम ना ओंगे को चुश्ट्या विके में लगकना ताई रपारसमा तो ना से का पुलें पुठे लागहित यौह पुठे मानना है छिखे अजो दर्पाने आजो सेते मानने पढ़ना दे आँ शरू की सा घुता है गुरुग्रांसारी पड़ाहियो पड़ांगि जवाए नों खृष्ट्रन बढालूगी ते ओधाथ अटे रिपड़ाई भूप्टियांदी रहागी है पंद्रा फंद्रा खारा खार का टाइप अन्य पांड नागूल गांसम्ट करवेधर लडाई पांडी शिलो होगी कि पर दोर मॉकिंग का देशी हैं कि रोज पर श्चैंटी इप चाहर कादने जन्देशी हैं एपर बार न कभी पता तो कालबार भीयर आटेमाल हो दो है काफी बन्दे कांबीर न रहां देशी हैं पर मारेकन कुपर कारम कावण पट्टे पेट्टी अपॉर्ख रास्त गुआ अचनि पिछले कारम जाएक। गरसे किरी खैची पैने लागेंसे ते पिटिक रिवन काफी मीन यादो पैनने साथ पाणियान पादसिगो कानने। तेकर ने समाब बढ़ने आथे कारवणया देख लेए विए ला सारी जेली गुरू रांसल्क हो दी रही काम ते वी कारवाद नोई वरकर रहा काम कारते हुए उन्हों विए काप्टर काना पे यहां डेखिना पोर भी कोश्कात में काम काम दिविट क्याल ही रख दी है का दे परवाद में अंदर बहुत बरोध कर लागें परवाद यह वैसी परवार बड़ा हेल्थी वेल्थी है सारगोज वेल्षी एडला बड़ा प्रवाद प्रवाद प्या पाक दी मां परवाद के निमा शेक बांड़ना ते कारवचे नी बड़ाए पैके पैंडों डेख निया बांड़ना ते गुरू रहांसरी बांड़न परवाद का देख दी उप से पैंड़ना ते व्याल बांड़ना दो देना ते टीजे आए निकरिमेर आफ्डावन रावन शूस कारती है थी वीच पानी ने जरी पानी दोले लाख देग कि अधिए निदे निदे अधिए निदे रखे ने श्री कंपन लाका बहुत आज़ा तो मैंनों आये लाके मेरी स्री वेची कोश्वी निहीं होगा थे कि अधिए मैं का दे मेंबरानों हाख्याद तुछ मैंनों पहुत कंपन ना कड़ दो कि मैं अधम भाणी पानी ही पांडी मैं से व्टे का जेंगें परवार दे मेंबरानों नोट से जी दे ता है कि विए दो जनुवरी दो ही 18 तक तुछ लगार खाली करते हैं, जो लेगे तरी कारोबार तो तरह राह बार भर्सावान देखें जो नहीं तुम जो प्याइन गें तो मेंटिका मौण लगें जो जो गोवा विटनस वार जो शी नाल अधाल, मेंबरे ने काम खाले सीगे, तर जवाब हो लागें और पैंड करें जोन मैं गुरू करें सारी प्योदार नेनी ते उनों को जवाब नहीं ते पिर सुच्छ जवान बच्चे लेकि चाट के तौना होता है बच्चे ने लेकर लिकी पैंड हुए गुडबाइ फौर एवर असी सेखो के अमर्शक्रा सानूं से करना मश्कर लगता सानू शेखों के अमडिवाणिण आर पात काना यानिकली सागी असी सेखों के गुरू सा अते रूगराण्साव जासों घरांसे पाई ने थाखो अधो डासी पाई जी थे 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 थरकान का भाईं का भाईं का भाईं का पाईन। I want to request Ryan and Mark confront of Guru Granth Sahib Maharaj and introduce yourself please. I just want to say to you today that my journey started when my Petty is married, a Punjabi boy, and he thought that he would be able to study the Bible. And forget about seeking. But when he started studying the Bible, he realised how much he needed Guru Granth Sahib. He couldn't do it. And with a lot of stuff that was happening with him not becoming a witness, I decided that with what he was saying to me about seeking, that I had to look. And the day that I picked up Guru Granth Sahib, I could never put it down. And I just realised that there's nothing left in this world. And I knew what it meant, because there's witnesses. If we leave being a witness, then the family does not do it. And I tried for two weeks to, I said to the family I'd stop. And for three days, it was terrible. Three days it lasted and I said I can't do it. I've got to, I've got to read Guru Granth Sahib. And it just felt like I was a fish that needed the water. And I couldn't understand what was happening. Because it was just all so new and, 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 but it was just beautiful. And I just see, like, I was in Tamaru, and so many of the young Punjabi boys have come over, cut their hair, take the turban off, and think they can live without seeking. And they can't. For me, for those three days, I was dying spiritually because of what I'd already deemed. And I had no choice but to carry on and learn more. The family hated it. And threatened right through the whole time that if I didn't stop, I had to leave. And everything, like, as soon as I started very, just to keep covering them, to put it, and that wasn't allowed. And then, when I wanted to get up for Ameripola, that wasn't allowed. And the list just kept going. Until I just kept praying, and praying, and praying, and praying to my girl. And just reading the family, and learning as much as I could. Trying to know in Hunjabi. Getting there. And trying to know it all with me. And I just know that I can't live without it. And the family had said goodbye. And although that was hard to leave, especially by the day I left, my daughter was pulling me back. And telling me to leave, and telling me to leave Siki and stay. But I knew I can't. And I know that life is nothing without Siki and without Guruji. And I know that I just keep praying to what he grew about the family. And we'll see what happens. But we all don't know what tomorrow will bring. And today could be our last prayer. And today could be our last prayer. And that's what I kept thinking when the family was saying that I can't continue and stay. And I just knew that I couldn't not continue. And how precious Siki is. How precious Guru Grantham is. He's our living Guru. And we need to listen to him. And listen to him. And just, it's amazing. I just hope that everybody that hears this realizes how precious it is. And never take it for granted. And when I first started learning, I thought I was an Indian religion, you know. And, but then when I started learning about the Gurus and thinking about what Guru Nanak did, deeds, women, he wanted to tell the world about all the precious things he had to teach you. And so for us, we tell you we should be reaching out to people and teaching them and helping them to see how precious they are. and have precious burdens to have us. And just, there's nothing left that might be. I'm sorry for your mistakes of mine. One thing that you can't tell us about one thing that you can't tell us about one thing that you can't tell us about. Thank you very much. Mm hmm. Amém.